टैनिस प्लेयर सानिया मिर्जा ने पाकिस्तानी क्रिकेटर शोईब मलिक के साथ साल 2010 में शादी की थी इन दोनों की शादी ने लोगों को हैरान कर दिया था शादी के कुछ साल बाद जब सानिया ने मा बनने का फैसला लिया तो लोगों ने कई बाते बनाई सानिया के मताबिक लोगों ने ये तक कह दिया था कि ये बच्चा पैदा नहीं कर सकती है अपनी प्रेग्नेंसी के बारे में बात करते हुए हाल ही में सानिया ने एक इंटरव्यू में कहा जब मैंने एक बच्चा पैदा करने के फैसले को स्थगित किया था तो दुनिया में आठवे स्थान पर थी ये एक विकल्प था जिसके बारे में हम बात कर रहे थे और हमने शादी से पहले कुछ सालों तक इंतजार करना चुना लोगों ने सोचा कि हम बच्चा पैदा नहीं कर सकते हैं जैसे लोगों को यकीन था कि हम बच्चा पैदा करने में असमर्थ हैं लोग कहते थे कि इसको बच्चे हो नहीं सकते इसलिए इसको अभी तक बच्चा नहीं हुआ है इसी के साथ सानिया ने बताया कि उन्होंने प्रेगनेंसी में क्या पसंद था सानिया कहती है कि उन्हें चिकन खाने की कोई लालसा नहीं थी वो प्रेगनेंसी के दौरान सबसे जादा मिर्ची भजिये के लिए तरस्ती थी क्योंकि उन्हें मसालेदार खाना काफी पसंद है इस बारे में बात करते हुए उन्होंने कहा हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी खाना दोनों एक जैसा है लेकिन हमारे पास खर पर बहुत सारे ठोसे बनते थे क्योंकि इजहान को ठोसा पसंद है आम तौर पर हम सभी डायट पर होते हैं बता दे कि सानिया ने शोय मलिक से शादी की थी तो कई बाते बनी थी एसी बारे में बात करते हुए सानिया ने बताया मीडिया और सभी द्वारा कही जा रहे ही बाते हमारे लिए उस समय काफी मुश्किल थी लेकिन आप जानते हैं कि आप प्यार में होते हैं तो बहुत कुछ नहीं होता है ये सच्चाई है कि जब आप प्यार में होते हैं तो आप कुछ जादा नहीं सोचते हैं उसी तरह हम प्यार में थे और शादी करना चाहते थे हमारे लिए और हमारे परिवार के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं थी लेकिन जब हमने लोगों का ऐसा रियक्शन देखा तो हमें बहुत कुछ अजीब लगा सानिया ने शादी के आच साल बाद बेटे को जन्म दिया सानिया और शोयब के बेटे का नाम इजहान मिर्जा मलिक है इनकी लफ स्चोरी की बात करे तो साल 2009 में सानिया ने अपने बच्चे के दोस्त सोहराब से सगाई की लेकिन जल्द ही इनका रिष्टा तूट कया जब वो तूटे हुए रिष्टे के गम से गुसर रही थी तब ही उनकी जिन्दगी में शोयब बलिकाई और साल 2010 में दोनोंने शादी कर ली दोनों की पहली मुलाकात आस्ट्रिलिया में हुई और दोनों एक दूसरे के करीब हाग है 15 नवंबर 1986 को मुंबई में जन्भी सानिया मिर्जा की परवरेश हैद्राबाद में हुई वहीं से उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की और 6 साल के उम्रों में उन्होंने टैनिस खेलना शुरू कर दिया था उन्होंने अपना पहला अंतराश्ची टैनिस टूर्नरमेंट 1999 में खेला था आपको हमारे पैकेज कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टाग्राम को फॉलो पेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले